हलो फ्रेंट्स मैं आपकी दोस्त शीतल वर्मा करियर कॉंसलर और कॉंसिरिंग साइकलोजिस्ट मेरी हमेशा यही कोशिश रहती है कि आपके लिए नहीं वीडियोज लेकर आऊं और ऐसे टॉपिक पर वीडियोज लेकर आऊं जो आप लिए बहुत हल्पुल हूँ आज कुछ ऐसे ही टॉपिक के ओपर हम बात करने जा रहे हैं आज हम बात करेंगे कि ब्रेक अप के बाद मुवाण कैसे करें बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है कि वो ब्रेक अप के बाद मुवाण ही नहीं कर पाते हैं उनकी life कही न कहीं stuck होके रह जाती है वो hurt में, दुख में, पीड़ा में ही फसे रह जाते हैं तो आज हम इस topic पर बात करने जा रहे हैं वो कौन सी बड़ी 5 गलतियां हैं जो हम से हो जाती हैं और जिसकी बजह से हम move on ही नहीं कर पाते हैं तो आज इस topic पर बात करेंगे आप मेरे वीडियो को like जुरूर करें और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe जुरूर करें और अपनों के लिए इस वीडियो को share जुरूर करें तो अब हम बात करते हैं कि कौन सी ऐसी 5 गलतियां हैं और जिनकी बज़ा से life में move on ही नहीं कर पाते हैं बहुत सारे cases में ऐसा देखा गया है situation में जहां लोग break up के बाद move on नहीं कर पाते हैं सबसे बड़ी गलती जो वो करते हैं वो है कि बार बार दूसरे को मौका देना वो बार बार मौका देते हैं कि अभी चीज़ें सही हो जाएंगी एक बार मौका देंगे लेकिन वो इनसान बार बार वही गलती दोराता है बार वही चीज़ें करता है थोड़े time के लिए आपको छोड़के चला जाएगा दूसरे relationship में फिर वहां उसको अच्छा नहीं लगता है comfortable feel नहीं करते तो बापीस आ जाएगा कुछ time आपके साथ बिताने के बाद फिर दूसरे relationship में यह चीज़ें वो बार बार करता है तो यहां यही समझनी की जूर्थ है कि अगर आप इस तरह से उसको बार-बार मौका देंगे तो आप कभी भी move on नहीं कर सकते और दूसरी सबसे बड़ी गलती जो अक्सर कर बैठते हैं वो है कि जो memories हैं बहुत सारी memories आपके पास होंगी वो photos की रूप में हो सकती हैं या वो messages हो सकते हैं या फिर gift हो सकते हैं उन चीज़ों को संभाल के रखना बार-बार देखना उन memories को याद करना जब इस तरह से किसी relationship में जहां आपका break up हो चुका है और बार-बार आप उन चीज़ों को उन photos को उन memories को याद कर रहे हैं देख रहे हैं संभाल कर रखा है तो आप कभी move on कर ही नहीं सकते क्योंकि जब तक आप इन चीज़ों से जुड़े रहेंगे तब तक move on करने का कोई मतलब ही नहीं रहता इसलिए बहुत जुरूरी है कि आप इन चीज़ों को इन memories को delete कर दें इनको संभालना और देखना बंद कर दें जब इस तरह से आप करेंगे तो आप आसानी से अपने उस रिष्टे से move on कर सकते हैं तीसरी सबसे बड़ी गलती जो अक्सर लोग कर देते हैं वो ये है कि बार बार सुधरने का मौका वो दुसरे को देते हैं उनको लगता है कोई बात ने एक बार गलती हो गई है मैं मौका देता हूँ ये देती हूँ शायद दूसरा सुधर जाए संभल जाए लेकिन अगर इनसान की वो आदत है, उसका वो behavior है, तो वो कभी नहीं सुधरता, क्यूंकि उसको वो गलतियां करने की आदत होती है, वो बार बार उन चीजों को दोराता है, because वो उसका behavior है, किसी की गलती को एक बार की ही गलती को भूला जा सकता है, सुधरा जा सकता है, लेकिन वही गलती इसे बार-बार करता है तो आप हुष नहीं कर सकते हैं मूव और करना जाते हैं तो यह actu जरूरी है कि आप उस इनसान पर काम करना चोड़ दें इसको सुधारना चोड़ दें इस से तो अच्छा गलती जो अक्सलो कर जाते हैं कि वो self harm पर उतराते हैं कि वहां break up हुआ और रिष्टे से move on नहीं कर पाते हैं तो खुद को hurt करना, self harm करना, कमरे में बंद कर लेना, cut off हो जाना, isolate कर लेना, फ्रेंट, दूसरे फ्रेंट से नहीं मिलना चुनना, घरवालों से cut off कर लेना, ये सा सारी चीज़ें बहुत गलत हो जाती हैं, अगर आप move on करना चाहते हैं, तो ये बहुत जरूरी है कि आप लोगों के साथ मिले जुले, family के साथ, अपने relationship को दुबारा से अच्छा करें, communicate करें, अपनी life को जैसे आप जी रहे थे, पहले अच्छे से, जैसे आप enjoy करते थे, अच्छी routine के साथ वैसे ही आप अपनी जिन्दगी को continue करें, देखिए आप important है, आपकी अपनी life बहुत important है, अगर दूसरा व्यक्ति आपकी value नहीं करता, आपको importance नहीं देता, तो आपको toxic relationship में रहने की, या उसकी बजह से heart में रहने की, खुद को तकलीफ देने की कोई ज जाते हैं, तो बहुत important है कि आप self love करें, self respect करें, जो कि बहुत important है, खुद की value करें, यूँकि आप में बहुत सारी ऐसी अच्छी चीज़ें हैं, जिन पर आपको ध्यान देने की जरुद है, खुद को वक्त दे, पांचवी सबसे बड़ी गलती, जो अक्सर लोग relationship में कर जाते हैं, break up के बाद, उनको लगता है कि चीक है, अब हमने break up कर लिया है, अब वो चीज़े तो नहीं रही जो पहले थी, वो relation भी नहीं रहा, तो अब हमें क्या करना है, अब हमें दोस्त बनके रहना है, हम दोस्त बनके तो रह सकते हैं, देखिए, यह सारी चीज़े में अपने यहां मेरे पास जो लोग आते हैं जिनकी तरह से ब्रेक अप हुए होते हैं और बहुत उस रिष्टे में वो तकलीफ में होते हैं तो उनकी पे जब बाते सुनती ही तो वो यही कहते हैं कि चलो ठीक है रिष्टा तो हमने तोड़ दिया हमने उसको छोड़ दिया लेकिन हमेशा आते हैं कि अब एक दोस बन कर रहें कभी हुआ तो बात कर लिए कभी हुआ तो मिल लिए इस तरह से चीज़े तो मैं आपको यही कहना चाहूंगी कि देखिए अगर आप इस तरह से चीज़ों को रखेंगे तो आप कभी भी उस चीज़ से निकल ही नहीं पाएंगे आपकी लाइफ दूसरे के लिए एक टाइम पास बन के रह जाएगी दूसरे का मन करेगा तो आपको कॉल कर लेगा आप से मिल लेगा गुमने पिरने भी आपके साथ चला जाएगा enjoy कर लेगा लेकिन आपकी अपनी life का क्या इसलिए जब आपने किसी को छोड़ दिया है अपनी life से निकाल दिया है तो totally उसको निकाल दिया है ये मान के चलना है आपको रिष्टे में अगर उस रिष्टे से move on करना है तो बहुत important है कि अब आपको उस इंसान से कोई भी किसी भी तरह कर रिष्टा रखना ही नहीं है चाहे वो रिष्टा दोस्ती का ही क्यों ना हो जब आप इस तरह से अपनी life में आगे बढ़ेंगे तो definitely आप उस रिष्टे से उस break up से असानी से move on कर सकते हैं तो बहुत important है अगर आप किसी भी रिष्टे में इस तरह के toxic relationship में फसे हैं और आप उससे चूटना चाहते हैं, move on करना चाहते हैं तो इन 5 गलतियों को कभी भी ना करें और अपने उपर ध्यान दें अपनी life जैसे आप पहले अच्छे से जीते थे जब वो इनसान आपके life में नहीं था वैसे ही आपको एक अच्छी life जीनी है, एक अच्छी routine फॉलो करनी है वो सारी चीज़ें करनी है, activities करनी है जिनमें आपको अच्छा लगता है healthy और अच्छी एक routine बनानी है, अच्छे लोगों के साथ, अच्छे friends के साथ जो आपकी life में पहले ही हैं, उनके साथ आपको तुवारा वही warning बनानी है जैसे कि आप पहले रहते थे, अगर इस तरह से आप सारी चीज़ें करेंगे तो बहुत आसानी से आप इस रिष्टे से जो toxic है और आप उसको छोड़ना चाहते हैं, आप आसानी से move on कर सकते हैं तो अपने comment मुझे लिकर जरूर भेजें कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और next वीडियो में भी आप मेरे साथ बने रहें, आपके इस प्यार और सहीओ के लिए, thank you